Hello student, my name is Rakesh Kumar. चलिए शुरू करते हैं आज का।
ये इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट का तीसरा वीडियो है जिसमें हम डिस्कस करेंगे disk scheduling algorithm के बारे में। तो पिछले वीडियो में हम लोग पढ़ चुके थे कि स्टोरेज मैनेजमेंट, स्टोरेज डिवाइस कितने तरीके के होते हैं। तो उसमें जो लास्ट में हम पढ़े थे DASD, direct access storage device, उसके बारे में हम पढ़े थे कि जो इसका एग्जाम्पल है उसका एग्जाम्पल क्या है कि मेमोरी ड्रम, मेमोरी डिस्क इस टाइप का, मैग्नेटिक डिस्क इस टाइप का उसका एग्जाम्पल था। तो जो उसमें डाटा स्टोर है उसके जो फेच करने में टाइम लग रहा था उन टाइम को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड किए थे। पहला सीक टाइम, दूसरा रोटेशनल डिले, तीसरा डाटा ट्रांसफर टाइम। तो इन तीनों टाइम में जो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है सीक टाइम। सीक टाइम का मतलब क्या हुआ कि जो डाटा को पर्टिकुलर ट्रैक पे खोजने का काम कर रहा है कि अगर मान लीजिए मेरा हेड हेड कहाँ इस समय है, किसी दूसरे डिस्क पे है, तो और डाटा जो है वो पांचवें डिस्क पे स्टोर है और जो हेड है इस समय प्रेजेंट में वो तीसरे डिस्क पे है, तो जो हेड का मूवमेंट हो रहा है तीसरे से पांचवें, जो टाइम लग रहा है उसको क्या बोलते हैं, सीक टाइम। तो कौन सा जो सीक टाइम है वो डिपेंड करेगा कौन किस टाइप से एल्गोरिदम हम अप्लाई कर रहे हैं कि पहले हम पांचवें जा रहे हैं कि आठवें डिस्क पे जा रहे हैं। तो इन सबको मैनेज करने के लिए हमारे पास disk scheduling algorithm होता है। तो जो disk scheduling algorithm हम लोग पढ़ना है वो है FCFS, SSTF, SCAN और लुक। हम बात करेंगे सबसे पहले FCFS algorithm के बारे में, क्योंकि ये यहाँ सबसे सिंपल एल्गोरिदम होता है। जैसा कि हम लोग प्रोसेस मैनेजमेंट में पढ़ चुके हैं, memory management में, उसी तरह यहाँ डिस्क मैने disk scheduling algorithm में भी सबसे पहला एल्गोरिदम है FCFS, जिसका मतलब होता है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। मतलब जो प्रोसेस, अगर हम disk scheduling की आधार पे बात करें तो जो जो, जो डिस्क सबसे पहले आएगा क्यू में वो पहले सर्व होगा, मतलब वो पहले जो हेड मूवमेंट है वो पहले उसके पास जाएगा।
तो अगर हम बात करें कि मेरा इस समय जो हेड है वो 53 डिस्क पे है, मतलब अगर मान लीजिए मेरे हार्ड डिस्क में एक ढेर सारे प्लेट लगे होंगे और ढेर ढेर उस प्लेट को हम क्या बोलते हैं, ट्रैक बोलते हैं। कि अगर हमारे पास एक हार्ड डिस्क में मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे कि 200 डिस्क है उस हार्ड ड्राइव में, तो 200 डिस्क है तो सबसे पहले जो उस डिस्क का हेड होगा कहीं ना कहीं किसी प्लेट पे होगा इस समय प्रेजेंट टाइम में, लेकिन जो हमारा डाटा होगा वो किसी भी डिस्क पे हो सकता है। तो क्या होगा कि जो हेड डिस्क होगा, हेड मूवमेंट करेगा कि पर्टिकुलर डिस्क से इस डिस्क पे, तो उसको क्या बोलेंगे, सीक टाइम। तो सबसे पहले इसी को कैलकुलेट करना है कि हेड मूवमेंट कितना आएगा किसी पर्टिकुलर डाटा को खोजने में। तो जिसका हेड मूवमेंट जितना कम होगा उतना ही एल्गोरिदम अच्छा होगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं FCFS algorithm को कैसे डील करते हैं। मान लीजिए मेरे पास क्यू में आ चुका है कि 98 डिस्क पे ट्रैक पे जाना है, 183 ट्रैक पे जाना है, तो इसको सिंपल कह सकते हैं कि सिलेंडर पे जाना है। 98 सिलेंडर पे, 183 सिलेंडर पे, 37 है, 122 है, 114 है, 124 है, 65 है, 67 है। इन सब ट्रैक पे, इन सब सिलेंडर पे मेरे पा, मुझे डाटा खोजने के लिए जाना है। जबकि पहला हेड जो हमारा हेड जहां है वो 53 वाले सिलेंडर पे है। तो हमें ये कैलकुलेट करना है कि इसका हेड मूवमेंट कितना होगा टोटल, कौन सा एल्गोरिदम लगा के, FCFS algorithm लगा के। इसको, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम एक लाइन पे जितना जो जिस जिस डिस्क के सिलेंडर पे जाना है, जिस जिस सिलेंडर पे जाना है उसको हम एक लाइन में ड्रा कर लेंगे और जो टोटल नंबर है हमारे पास सिलेंडर उसको भी मेंशन कर लेंगे। मान लीजिए मेरे पास 200 सिलेंडर है उस हार्ड डिस्क में, तो 0 से 199 का हम मेंशन कर लिए। इसके अंदर 14वें सिलेंडर पे, सैंतीसवें सिलेंडर पे, यहाँ यहाँ हमें जाना है। इस क्यू में हमारे पास दिख रहा कि इस चीज पे जाना है, तो हम एक सीक्वेंस में बना लेंगे उसके सिलेंडर के हिसाब से कितनी दूरी है। जैसे हमारे पास 65 से 67 पे जाना है तो मतलब कॉन्सिक्यूट मैनर में है तो हम उसको नजदीक नजदीक में बनाए, 65 के बाद 66 होगा, फिर 67 होगा। हम उसी सिलेंडर को मेंशन किए जिस जिस पे हमें विजिट करना है। ये कहाँ से विजिट करना होगा, जो क्यू में दिया होगा कि इस, इस सिलेंडर पे हमारे पास जो सिलेंडर पहले आएगा सर्च करने के लिए उस पे पहले जाएगा हेड मूवमेंट। तो सबसे पहले कहाँ हम स्टार्ट करेंगे कि मेरा जो हेड है कहाँ से है, 53 वाले पे है। तो सबसे पहले कौन सा सिलेंडर आ रहा है, 98 वाला। तो सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे, 58 से 98 वाले पे, यहां इस सिलेंडर पे।
तो टोटल हेड मूवमेंट कितना हो गया इस केस में? तो कहाँ हमें 98 पे जाना है, तो 98 माइनस कितना 53, कितना टोटल यहाँ डिस्क सिलेंडर घूम के आया 98 पे 45। तो 53 से 98 पे जाने पे कितने सिलेंडर का मूवमेंट हुआ, जो हमारा हेड मूवमेंट हो गया 45। मतलब 53 से 98 पर जाने के लिए हमारा हेड का कितनी, कितने सिलेंडर को मूव किया 45। तो इसको क्या बोलते हैं, हेड मूवमेंट। तो तिरपन से 98 पे पहले आया, फिर 98 से कहां जाएगा 183। 183 हमारे पास यहां पे है। तो डायरेक्ट हाँ देखो ऐसे हम ड्रा करेंगे कि यहां 183 यहां आ गए। 183 जाने पे हमारा सिलेंडर का मूवमेंट कितना हुआ 183 माइनस 98, 183 माइनस 98 कितना हुआ 5 और 8, तो 85 हो गया। उसके बाद 183 से कहां 37 पे जाना है तो बैक आएगा। अब 37 वाला कहां पे है, यहां पे है, तो यहां आएगा हमारा हेड मूवमेंट इस तरह से। तो वो ये कितना हेड मूवमेंट हुआ 183 माइनस 37 कितना हो गया 146। 183 माइनस 37 146। उसके बाद हमें किस पे जाना है, 37 से 122 पे जाना है। तो 37 से 122 हेड कितना मूवमेंट हुआ 122 माइनस 37 85। उसके बाद 122 से कहां जाना है, 14 वाले पे। तो 122 से 14 वाले पे आया तो हेड मूवमेंट कितना हुआ 108, 108। उसके बाद 14 से कहां गया 124 वाले पे, तो 14 से 124 वाले टोटल हेड मूवमेंट कितना हुआ 110। उसके बाद 124 से 65 पे आया, 124 से 65, 65 वाला देखिए यहां पे है, तो इसके सामने यहां तक आएगा। तो 124 माइनस पैंसठ 59 हो गया। उसके बाद कहां जाएगा 67 वाले पे, 65 से 67 पे गया तो दो हेड मूवमेंट। तो हम क्या निकालते हैं, टोटल हेड मूवमेंट कितना हुआ, टोटल हेड मूवमेंट, इसका मतलब कितना ज्यादा हमारे पास हेड का मूवमेंट हो रहा है। हेड का मूवमेंट कम से कम होना चाहिए क्योंकि तभी एल्गोरिदम बेस्ट होगा, क्योंकि तभी टाइम कम लगेगा। तो टोटल हेड मूवमेंट निकालने के लिए अब सब हेड मूवमेंट जितना आया हो उसको जो ऐड कर लेंगे। पैंतालीस plus eighty five plus one forty six plus eighty five plus एक सौ आठ प्लस एक सौ दस plus fifty nine plus two, total कितना हो गया 640। टोटल हेड मूवमेंट कितना आया? 640। FCFS एल्गोरिदम में टोटल हेड मूवमेंट इस एग्जाम्पल में कितना आ रहा? 640। मतलब टोटल हेड मूवमेंट का कितना करेगा पूरे डाटा को सर्च करने के लिए? 640 हेड मूवमेंट करेगा। अब इसी एग्जाम्पल को हम दूसरे एल्गोरिदम से समझते हैं, SSTF। दूसरा एल्गोरिदम है shortest seek time first, SSTF। मतलब अब हमें क्या करना है कि जो क्यू दिया है उसको हम मेंशन कर लेंगे, जैसे FCFS में किए थे। हेड भी 53 पे है तो उसको भी इंक्लूड कर लेंगे कि 53 पे हेड है इस समय। तो अब 53 पे जब हेड है तो यहां से कहां जाएगा सबसे पहले कि जिसका सीक टाइम शॉर्ट होगा, मतलब जो सिलेंडर पे जाने में सबसे कम सीक टाइम लगेगा, मतलब जो सिलेंडर पे जाने में सबसे कम टाइम लगेगा उस सिलेंडर पे सबसे पहले जाएंगे। तो जो ये सिलेंडर हमारे पास क्यू में तो आ गया कि इस, इस मेंशन में आया कि पहले 98 आया, फिर एक सौ तिरासी आया, फिर 37 आया, फिर 122 आया, फिर 14, 124, 65, इस टाइप से आया था सिलेंडर। लेकिन जो सिलेंडर आया था उस पे नहीं जाने वाला। अब क्या करेगा वो पूरा सिलेंडर को पहले इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये मैनेज कर लिया है, फिर उसके बाद जो जिसका सीक टाइम कम होगा उस सिलेंडर पे जाएगा। जैसे इस समय 53 पे हमारा हेड है तो हम इसके नजदीक में 65 है या 37, इन्हीं दोनों पे जा सकता है सबसे पहले। तो सबसे पहले हम देखेंगे किस पे जाएगा, 65 पे जाएगा या 37। तो 65 माइनस 53 कितना हो गया, 65 माइनस 53 ये हो गया तेरह में पांच दो और एक बारह, ये 12 हुआ। और 53 माइनस 37 ये 12 से ज्यादा ही आएगा। तो सबसे पहले कहां जाएगा, 65 की तरफ जाएगा, यहां आया। फिर 67 है और 37 है तो किस पे आएगा, यहां हेड मूवमेंट कितना करना पड़ेगा, दो ही करना पड़ेगा। तो इसके बाद यहां आएगा। फिर उसके बाद 98 पे जाएगा या 37 पे, तो हम देखेंगे कि 67 98 माइनस 67 और 36, 67 माइनस 36, 37, तो सबसे यहाँ 30 हो गया, यहाँ कितना हो रहा, 31 हो रहा। तो सबसे पहले कितना 98 माइनस 67 कितना होगा, 31, और यहाँ 37 वाले पे 30 ही हो रहा। तो सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे, 37 वाले पे। इस तरह से 30 हेड मूवमेंट हुआ। और इसका कितना हुआ था, पांच माइनस तीन दो, बारह और इसका दो। इस तरह से हम पूरा बनाएंगे। ये इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि जिसका सीक टाइम कम होगा उस सिलेंडर पे सबसे पहले जाएगा। जैसे दोबारा देख लीजिए, अगर हेड हेड मेरा इस समय प्रेजेंट में 53 पे है तो 65 पे जाएगा या 37 पे। 65 माइनस 53, यहाँ 12 आया, इसका वैल्यू कुछ ज्यादा था इसलिए यहाँ नहीं गया। उसके बाद 67 पे जाएगा या 37 पे या 98 पे, जिसका सीक टाइम कम है, यहाँ दो ही सीक टाइम आ रहा है। फिर हम देखेंगे यहाँ 67 से 98 पे जा सकता है या तो 37, इन्हीं दोनों में कम जा सकता है। अब ये मैं जज करेंगे कि 98 पे जाने पे कम सीक टाइम लगेगा या 37। तो हम यहाँ से देख रहे हैं कि 37 पे 30 आ रहा है, 98 अगर जाता तो 31 आता, तो 31 बार हेड का मूवमेंट करना पड़ता है, इसलिए 30 ही सबसे छोटा है। 30 हेड मूवमेंट करने में 37 पे पहुंच जाएगा। तो इसी तरह से हम सबका मेंशन कर लेंगे, फिर ऐड करेंगे। तो हम वीडियो को पॉज करके हम पूरा मेंशन कर ले रहे हैं, फिर ऐड करके दिखाते हैं। देखिए अब हम मेंशन कर दिए हैं कि 37 से या तो 98 पे जा सकता था या 14 पे, तो सबसे पहले 14 पे आएगा क्योंकि सीक टाइम कम होगा। फिर 14 पे पहुंच गया, हम 37 भी विजिट कर सकते चुके हैं, 53, 65, 67। तो अब इतना विजिट करना बचा है 98, 122, 124 और 183, इन सबको विजिट करना बचा है। तो इन सबसे कम किसका टाइम कम लगेगा, 98 का। तो हम 98 वाले पे आ गए, 98 से 122 वाले पे आ गए, 122 से 124 वाले पे आ गए। हम यहाँ देखिए यहाँ मेंशन किए हैं और 124 से 183 पे आ चुके हैं। तो टोटल हेड मूवमेंट अगर निकालना है तो सबको काउंट करना पड़ेगा। टोटल हेड मूवमेंट कितना होगा, 12 plus 2 plus 30 plus 23 plus 84 plus 24 plus 2 plus 59, ये हमारा आ गया टोटल 236 सिलेंडर या 236 ट्रैक बोले, हम सिलेंडर लिख दे रहे हैं। और FCFS के केस में कितना आया था, FCFS के केस में हमारे पास आया था 640, 640 सिलेंडर आया था। जबकि हम वहीं उसी क्यू पे SSTF algorithm लगा रहे थे तो हमारा सिलेंडर का मूवमेंट कितना कम हो जा रहा है, यहाँ कितना 236 ही बचा। अगला पढ़ते हैं, तीसरा है SCAN algorithm.
अगर हम SCAN एल्गोरिदम की बात करें, वही सेम एग्जांपल लेके समझा रहे हैं। अगर मान लीजिए प्रेजेंट में हमारा हेड कहाँ है, 53 वाले पे, तो SCAN एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग, SCAN का मतलब जो हम SCAN मशीन नहीं देख रहे हैं कि यहां से शुरू करता है एंड तक SCAN करता रहता है बार बार। तो सबसे पहले SCAN एल्गोरिदम के हिसाब से सबसे पहले किस पे आएगा, हमारे पास जीरो सिलेंडर पे आएगा, मतलब जितने सिलेंडर होगा सबसे कहीं भी हेड होगा सबसे पहले इनिशियल पे आएगा। तो इनिशियल पे आते समय हमें 37 भी मिल चुका है और 14 भी मिल चुका है, तो यहां से पहले 37 वाले पे आएगा, आते समय ही मिल गया तो क्या करे किया जाए, तो वो कंसीडर कर लिया जाएगा। फिर जीरो वाले पे आ चुका है, जीरो वाले आने के बाद अब क्या करेगा, यहाँ जीरो से इधर सर्च करने की कोशिश करेगा। तो जीरो से अब कौन कौन सा बचा है, 65, 67, 98, 122, 124, 183, ये सब बचा है। तो इधर के हम जाएंगे, हम वीडियो को पॉज करके पूरा बना दे रहे हैं, फिर हम समझाते हैं, क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा बन जाएगा तो अपलोड करने में ज्यादा टाइम। देखिए यहाँ जीरो पे आ चुका है, जीरो से आप 65 पे जाएगा तो हेड मूवमेंट कितना हुआ 65, 65 से 67 पे गया तो हेड मूवमेंट 2, 67 से 98 पे आएगा तो हेड मूवमेंट कितना हुआ 31, और 98 से 122 पे गया तो हेड मूवमेंट 24 हो गया, और उसके बाद 122 से 124 पे 2 हो गया, 124 से 183 से गया तो 59। तो अगर टोटल हेड मूवमेंट निकालना है तो इन सबको ऐड करना पड़ेगा। तो यहां ऐड करने पे हमें क्या मिला कि 236 सिलेंडर का मूवमेंट हो रहा है। अब हम तीनों एल्गोरिदम को एक बार में ही समराइज कर देते हैं। FCFS पहला एल्गोरिदम है। FCFS का मतलब जो पहले सिलेंडर आएगा उस पर पहले विजिट के लिए जाएगा। SSTF का मतलब कि जिसका सीक टाइम कम होगा सबसे पहले वो सिलेंडर विजिट होगा। तो अब 53 पे था मेरा हेड मूवमेंट, तो सबसे कम 65 होगा या 37 होगा, तो 65 सबसे कम हेड मूवमेंट में निकला तो सबसे पहले 65 पे आ गया। फिर 65 पे अगर हेड आ चुका है तो 67 कम होगा या तो 37 कम होगा या तो 98, तो सबसे कम होगा 67। तो उस हिसाब से एल्गोरिदम काम करेगा। SCAN एल्गोरिदम का मतलब सबसे पहले हेड हमारा इनिशियल पे आने की कोशिश करता है, मतलब 53 पे हेड है प्रेजेंट टाइम में तो सबसे पहले जीरो की तरफ आएगा। जीरो की तरफ आते समय ही विजिट हो गए, दो, दो सिलेंडर विजिट हो चुका है 37 और 14, क्योंकि हमें इन दोनों को विजिट करना था, इस क्यू में लिखा गया है। तो उस दोनों को विजिट कर, विजिट करते हुए हम जीरो पे आ जाएंगे, जीरो से फिर जाएंगे जहां लास्ट सिलेंडर हमें विजिट करना 183। तो हम इन तीनों एल्गोरिदम और चौथा एल्गोरिदम है लुक, उसको इस, उसको हम इस वीडियो में नहीं डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा, तो दिक्कत हो जाएगी। तो वीडियो को खत्म करने से पहले हम आप लोगों के लिए क्यूटीबी पूछ लेते हैं। तो क्यूटीबी ये है कि जो ये क्यू दिया गया है, क्यू क्या है 15 93 35 26 37 41 38 55, और इस समय हेड कहाँ पे है, चालीसवें सिलेंडर पे है। तो इस क्यू में हमें दो एल्गोरिदम लगाना है, FCFS और SSTF। इन दोनों एल्गोरिदम लगाने के बाद टोटल हेड मूवमेंट कितना कितना आ रहा है, कमेंट सेक्शन में इस क्यूटीबी का आंसर कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। वीडियो देखने के लिए।